हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे चैनल Desi Economist Hindi पे। तो हम लोग डिस्कस करेंगे इंट्राडे के लिए कुछ ऐसे स्टॉक्स जो कि हम लोग को काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं इंट्राडे में और काफ़ी अच्छा रिटर्न जनरेट करके दे सकते हैं। तो चलिए पहले डिस्कस कर लेते हैं हमारे लास्ट डे के इंट्राडे के स्टॉक्स, जिसमें पहला स्टॉक था हिंडलको। हिंडलको में हम लोगों ने डिस्कस करा था, यहाँ पे हम लोग को 507 508 के लेवल का रेजिस्टेंस जोन है, इसी लेवल के आसपास से हम लोगों को रिवर्सल देखने मिला था। तो जैसे ही 508 के लेवल को क्रॉस करता है तब तेजी देखने को मिलेगी और यहाँ पे इसी लेवल को रेजिस्टेंस मान करके इन डिसीजन कैंडल बनता हुआ दिखा है। तो 508 के ऊपर निकलते हैं इसमें फिर से हम लोगों को तेजी बनती हुई दिख सकती है। और अगला स्टॉक था हमारा आइसर मोटर। आइसर मोटर में हम लोगों ने डिस्कस करा था, यहाँ पे हम लोगों को कुछ दिनों तक ट्रेडिंग हॉल्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे इसी रेंज में ट्रेड कर सकता है, कंसोलिडेट करने के बाद एक ब्रेकआउट देता है तो काफ़ी अच्छा तेजी देखने को मिलेगा। और एक्जैक्टली हम लोगों को यहाँ पे भी कंसोलिडेशन बनता हुआ दिखा है और फ्लैट कारोबार होकर के हम लोग को थोड़ा सा निगेटिव साइड पे क्लोजिंग मिला है। तो यहाँ पे कंसोलिडेशन करने के बाद दो तीन दिनों के बाद हम लोग को ब्रेकआउट मिलता है तब तेजी देखने को मिलेगी। और मन्नापुरम में हम लोगों ने डिस्कस करा था कि ये गैप को फिल कर सकता है, लेकिन यहाँ पे आज हम लोग को काफ़ी ज़्यादा रैली देखने को मिल गया, तो इसमें हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हो पाया। और एल की बात करें तो एल में हम लोगों ने डिस्कस करा था कि ऊपर के साइड का मोमेंटम देखने मिलेगा, यहाँ पे डबल बॉटम का पैटर्न बन रहा है। तो यहाँ पे एक्जैक्टली हम लोग को थोड़ा सा आज ऊपर के साइड का मोमेंटम देखने को मिला और पहला टारगेट हम लोगों को देखने को मिल सकता है छः सौ सत्रह छः सौ अठारह के आसपास का एक से दो दिनों के अंदर। और आखिरी स्टॉक था हमारा ओ एन जी सी। इसमें हम लोगों ने डिस्कस करा था कि ऊपरी रेंज पर ट्रेड कर रहा है और यहाँ से हम लोगों को सप्लाई जोन देखने को मिलता है, तो यहाँ से स्टॉक रिवर्स करके लोअर चैनल पर आ सकता है और फिर से एक सौ नब्बे के आसपास आता हुआ दिख सकता है। और ओ एन जी सी के स्टॉक पे हम लोगों को न्यूज आता हुआ दिख रहा है, इसी वजह से इसमें हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा तेजी देखने को मिला है और एक से दो दिनों के अंदर इस स्टॉक में निगेटिव पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। और जैसे ही हम लोगों को 198 के नीचे आता हुआ दिखता है तभी इसमें सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू होता हुआ दिख सकता है, वरना जब तक 198 के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो ऊपर ऊपर के साइड का मोमेंटम कंटिन्यू होता हुआ दिखेगा। और यहाँ पे एक खबर आता हुआ दिख रहा है क्योंकि गवर्नमेंट ने रिड्यूस करा है विंडफॉल टैक्स को क्रूड पेट्रोलियम पे, तो यहाँ पे हम लोगों को काफ़ी अच्छा इंपैक्ट पड़ता हुआ दिख सकता है स्टॉक में, तो इसी वजह से इसमें गैप अप ओपनिंग होता हुआ दिखा। तो आपको बता दें कि विंडफॉल टैक्स क्या होता है। विंडफॉल टैक्स मतलब ये होता है कि जब भी कोई कंपनी को एक्स्ट्रा प्रॉफिट होने लगती है, अपने प्रॉफिट नॉर्मल प्रॉफिट से एक्स्ट्रा सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होने लगती है, तो गवर्नमेंट उसके ऊपर विंडफॉल टैक्स लगाती है जो उसके एक्स्ट्रा प्रॉफिट होती है उसके ऊपर में। और यहाँ पे अब गवर्नमेंट ने विंडफॉल टैक्स को रिड्यूस कर दिया है, तो इस वजह से हम लोगों को इस स्टॉक में तेजी बनता हुआ दिख सकता है, क्योंकि जब विंडफॉल टैक्स आया था तो स्टॉक में हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा भारी गिरावट देखने को मिला था, तो अब यह हटेगा तो इसका इंपैक्ट पॉजिटिव देखने को मिलेगा, इसी वजह से स्टॉक में गैप अप ओपनिंग होता हुआ दिखा है। लेकिन यहाँ पे ऊपरी रेंज पे ट्रेड कर रहा है तो यहाँ से स्टॉक में अब रिवर्सल देखने को मिल सकता है क्योंकि न्यूज़ का इंपैक्ट पूरा हो चुका है। तो चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए हमारे स्टॉक्स। जो पहला स्टॉक है हमारा रिलायंस इंडस्ट्री। रिलायंस इंडस्ट्री में हम लोगों ने डिस्कस करा था इस लेवल पे कि यहाँ से हम लोगों को काफ़ी अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है क्योंकि एक अपने लोअर रेंज पे ट्रेड कर रहा है। और यहाँ से पहला टारगेट हम लोगों का था बाईस सौ पचासी रुपये का और फिर दूसरा टारगेट हम लोगों को इस ऊपर रेंज का था तेईस सौ रुपये के आसपास का। और यहाँ से हम लोगों को एग्जैक्टली टारगेट हिट होता हुआ दो से तीन दिनों के अंदर और फिर उसके बाद स्टॉक ऊपर के साइड के ही मोमेंटम दिखा रहा है। और यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट देने के बाद हम लोगों को छोटा सा पुल बैक भी देखने को मिला और पुल बैक के बाद फिर से एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और अपने स्टॉक मूविंग एवरेज से ऊपर भी ट्रेड करना चालू कर दिया है। और यहाँ पे एक ब्रेकआउट का भी कंफर्मेशन हो चुका है इस लेवल के ऊपर। और स्टॉक देखें तो अपने रेजिस्टेंस लेवल पर ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ से रिवर्स कर जाता है तो इसमें हम लोगों को स्टॉक को इग्नोर कर देंगे, लेकिन जैसे ही हम लोगों को कल तेईस सौ के ऊपर निकलता हुआ दिखता है तो इसमें हम लोगों को काफ़ी अच्छा तेज़ी बनता हुआ दिखेगा और पहला टारगेट हम लोगों को होगा चौबीस सौ रुपये के आसपास में। इसी लेवल से हम लोगों को सपोर्ट लिया था तो अब यह रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। और आपको बता दें, अगर लंबे समय के लिए रिलायंस इंडस्ट्री में आप प्लानिंग कर रहे हैं तो इसमें हम लोगों को एक रेंज में ट्रेडिंग होता हुआ दिख रहा है और इस रेंज में हम लोगों को स्टॉक ट्रेड होता हुआ दिख रहा है सत्ताईस सौ पचास अट्ठाईस सौ के रेंज से लेकर के नीचे का रेंज है बाईस सौ का रेंज। बाईस सौ से स्टॉक रिवर्स करता है तो ऊपर के साइड में हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा मोमेंटम देखने को मिलता है और फिर से हम लोगों को इसी एग्जैक्ट लेवल से बाईस सौ के लेवल से रिवर्स करता हुआ दिख रहा है स्टॉक। तो एग्जैक्टली हम लोगों को ऊपर के साइड सत्ताईस सौ पचास से लेकर के अट्ठाईस सौ के रेंज में जाता हुआ दिख सकता है दो से चार हफ्तों के अंदर। तो इसमें हम लोगों को काफ़ी अच्छा रिटर्न जनरेट होता हुआ दिख सकता है। मिनिमम अगर करंट लेवल से देखा जाए तो सत्ताईस सौ पचास का लेवल पे हम लोगों को पंद्रह परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न जनरेट होता हुआ दिख सकता है। और अगला स्टॉक है हमारा KNR Construction. इसमें हम लोगों को आज काफ़ी बड़ा अच्छा अपसाइड देखने को मिला सात से आठ परसेंट का। तो स्टॉक में हम लोगों को ऊपर के साइड पे छोटा सा एक रेजिस्टेंस है, तो जैसे ही हम लोगों को 285 के ऊपर निकलता है तो इसमें और भी तेज़ी बनती हुई दिख सकती है, क्योंकि वॉल्यूम काफ़ी अच्छे बनते हुए दिखे हैं और यहाँ पे भी हम लोगों को काफ़ी अच्छे अपसाइड देखने के बाद फिर से एक दिनों तक अपसाइड कंटिन्यू होता हुआ दिखता है। तो यहाँ पे हम लोगों को 285 के ऊपर जैसे ही निकलता है तो पहला टारगेट 290 का होगा और यहाँ पे दो रुपये का स्टॉप लॉस 285 के ऊपर निकलते हैं 283 का स्टॉप लॉस लेकर के 290 के टारगेट के लिए हम लोग प्लानिंग कर सकते हैं। और जैसे ही 290 के ऊपर को क्रॉस कर जाता है तो फिर हम लोगों को 298 और 300 के लेवल इंट्राडे में ही दिखा सकता है। और अगला स्टॉक है हमारा बजाज फाइनेंस। इसमें कुछ आरबीआई के रेगुलेशन के द्वारा बजाज फाइनेंस पे कुछ निगेटिव न्यूज इंपैक्ट पड़ता हुआ दिखा था, इसी वजह से स्टॉक हम लोगों को गैप डाउन ओपनिंग होता हुआ दिखा और सात हज़ार के नीचे के लेवल पे ओपनिंग होने के बाद यहाँ से एक अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिला और दो परसेंट के अपसाइड देने के बाद क्लोजिंग देखने को मिला है। तो आपको बता दें कि जब भी इस तरह का पैटर्न बनता है तो हम लोगों को काफ़ी अच्छा अपसाइड देखने को मिलता है। और यहाँ पे देखा जाए तो इसी तरह का पैटर्न बनता हुआ दिखा था स्टॉक हम लोगों को गैप डाउन ओपन होने के बाद से फिर से पूरा रिकवर कर गया और ऊपर के साइड पे पॉजिटिव क्लोजिंग दिया था हम लोगों को इस दिन पे ढाई परसेंट से ज़्यादा का और एग्जैक्टली हम लोगों को आज दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है और वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छे बनते हुए दिखे हैं। तो यहाँ पे स्टॉक अपसाइड के मोमेंटम को कंटिन्यू कर सकता है। तो कल के दिन पर जैसे ही बात करें सात हज़ार चार सौ के ऊपर निकलता है तो हम लोग को पहला टारगेट देखने को मिलेगा सात हज़ार छः सौ पच्चीस के आसपास का और फिर उसके बाद हम लोगों को एक से दो दिनों के अंदर सात हज़ार आठ सौ, आठ हज़ार के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। तो बजाज फाइनेंस भी बहुत ही तगड़ा स्टॉक हो सकता है। सात हज़ार चार सौ के ऊपर निकलते ही पहला टारगेट हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ, फिर उसके बाद सात हज़ार छः सौ का। तो चलिए बात कर लेते हैं आखिरी stock Hero MotoCorp. Hero MotoCorp में हम लोगों को काफ़ी अच्छा न्यूज आता हुआ दिखा है और न्यूज में है कि चौदह लाख यूनिट बिका है सिर्फ फेस्टिव सीजन में। पिछले एक महीने के अंदर हम लोगों को चौदह लाख बाइक्स बिकते हुए दिखे हैं हीरो मोटोकॉर्प के। तो अगले क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी शानदार आते हुए दिख सकते हैं और यहाँ पर स्टॉक में हम लोगों को ऊपर के साइड का मोमेंटम भी देखने को मिल रहा है। अगर बात करें तो पिछले लेवल से हम लोग को एक ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि यह लेवल एक रेजिस्टेंस का लेवल था और इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर के साइड पे हम लोग को एक ब्रेकआउट दे चुका है स्टॉक। तो यहाँ से अगर ऊपर के साइड पे निकलता है तो यहाँ पे मोमेंटम कंटिन्यू होता हुआ दिख सकता है और फिर उसके बाद हम लोगों को तैंतीस सौ पचास और चौंतीस सौ के लेवल देखने को मिल सकते हैं एक से दो दिनों के अंदर। और वीकली चार्ट पे आपको दिखा दे तो वीकली चार्ट पे यह स्टॉक लंबे टाइम फ्रेम पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है, ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस के आसपास में ट्रेड कर रहा है।
और इस लेवल से हम लोगों को कंफर्म है कि एक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे एक छोटा सा हॉल्ट करके ऊपर के साइड पे ब्रेकआउट दिया है, तो यह ब्रेकआउट सस्टेन होता हुआ दिख सकता है। तो जैसे ही हम लोगों को तैंतीस सौ के ऊपर निकलता है तो पहला टारगेट हम लोगों को चौंतीस सौ और फिर उसके बाद चौंतीस सौ अस्सी, चौंतीस सौ पचहत्तर के आसपास रेंज में आता हुआ दिख सकता है और एक से दो हफ्तों के अंदर इसमें काफ़ी अच्छे मोमेंटम देखने को मिल जाएंगे। इंट्राडे में तैंतीस सौ के ऊपर निकलते ही चौंतीस सौ तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो से कुछ सीखने मिला होगा। अगर सीखने मिला तो आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मार्केट के हर एक लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहने के लिए Desi Economist के बेल आइकन को दबा दीजिए। धन्यवाद।